RadheRadhe फ्रेंड्स, देखेंगे ब्लैक बुक से मैंने क्वेश्चंस लिए हैं, एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, महाजनपद से रिलेटेड हैं, मोस्ट रिपीटेड ये क्वेश्चंस हैं। ये जो वीडियो है डेली छः बजे आती है, इसमें मैंने टॉप ट्वेंटी प्लस क्वेश्चंस लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, पहले महाजनपद क्या है उसे समझ लेते हैं। महाजनपद प्राचीन भारत में राज्य या प्रशासनिक इकाई को कहते हैं। वे गणतंत्र या राजतंत्र के रूप में शासित थे और उत्तर वैदिक काल में कुछ जनपदों का उल्लेख भी मिलता है। अब देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत में सातवीं और छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में मौजूद गणतंत्र राज्यों के नाम बताएं। तो ये मल्ल, बज्जी, कंबोज और कुरु। उस राज्य का नाम जिसने सबसे पहले युद्धों में हाथियों का प्रयोग किया था तो वह है मगध राज्य, जिसने सबसे पहले हाथियों का प्रयोग किया था युद्ध में। राजा खारवेल किस चेदी वंश के सबसे महान शासक थे? तो कलिंग के। तो खारवेल के बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि हाथी गुम्फा में चट्टान पर खोदी हुई सत्रह पंक्तियों वाला प्रसिद्ध शिलालेख है। जो हाथी गुम्फा शिलालेख है वो भुवनेश्वर के निकट उदयगिरी पहाड़ियों में है। ये इनके बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है। जिनकी सेना में यूनानी शासक सिकंदर का सामना किया, किसकी सेना ने किया? तो ये किया था पोरस की सेना ने सिकंदर का सामना किया। तो पुरु का नाम यूनानी इतिहासकारों ने पोरस लिखा है। सिकंदर और पोरस की सेना किस नदी के विपरीत किनारे पर आ गई? तो ये झेलम नदी के विपरीत किनारे पर आ गई। झेलम नदी के किनारे सिकंदर और पंजाब के राजा पारिस के बीच युद्ध हुआ। कौन सा युद्ध हुआ? झेलम का युद्ध। सिकंदर को किसने हराया था? राजा पोरस ने हराया था, जो पोरवा के वंशज थे। सिकंदर महान का शिक्षक कौन था? अरस्तु था। जो अरस्तु है उसने सिकंदर और उसके दोस्तों को चिकित्सा, दर्शन, नैतिकता, धर्म, तर्क और कला के बारे में सिखाया। सिकंदर को महान क्यों कहा जाता है? सिकंदर ने बहुत कम उम्र में यूरोप से लेकर एशिया तक अपनी सत्ता का विस्तार कर लिया था, इसलिए इन्हें सिकंदर को महान कहा जाता है। सिकंदर के घोड़े का नाम क्या था? ब्यूसेफेलस।
सबसे शक्तिशाली यूनानी राजा कौन था? तो ये था सिकंदर। ये यवन शासकों में सबसे शक्तिशाली सिकंदर था, जिसे उसके देश में अलेक्जेंडर और भारत में अलक्षेत्र कहा जाता था। उस शास, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंबिसार की हत्या की थी? अजातशत्रु। और अजातशत्रु की हत्या उसके पुत्र उदयन ने कर दी थी। हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? शिशुनाग। हर्यक वंश की स्थापना किसने और कब की थी? पाँच सौ चौवालीस ईस्वी पूर्व में बिंबिसार ने की थी। बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था? बौद्ध धर्म का अनुयायी था। व्याकरणिक कार्य अष्टाध्यायी, आठ अध्यायों वाली। संस्कृत भाषा की पहली व्याकरण पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी महर्षि पाणिनि ने। गार्गी, मैत्रेय और कपिला का घर कहाँ था? मिथिला में। सोलह महाजनपदों में से गांधारी की राजधानी कहाँ थी? तो ये थी तक्षशिला में। महाजनपद के राजाओं ने किलों का निर्माण क्यों किया? सुरक्षा के लिए। महाजनपद में राजाओं ने अपनी सुरक्षा के लिए किले का निर्माण करवाया था, साथ ही इसके द्वारा अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी किया। और किले बनवाने से उसके अंदर के जितने भी लोग और क्षेत्र पर नियंत्रण रखना आसान हो गया जब से उन्होंने किले बनवाए। तक्षशिला विश्वविद्यालय किस देश में है? पाकिस्तान में है। यह विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था जिसने इस, जिसकी स्थापना सात सौ वर्ष ईसा पूर्व में की गई थी। प्राचीन भारत में श्रेणी किसके संघ थे? श्रेणी व्यापारियों के संघ थे। प्राचीन भारत में कौन सा जनपद सबसे महत्वपूर्ण था? मगध जनपद सबसे महत्वपूर्ण था। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र है, पाटलिपुत्र थी। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां महाजनपद मौजूद थे? तो ये सोलह महान शक्तियां महाजनपद मौजूद थी। Thank for watching.